नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Indian Flying के आज की इस नए वीडियो में। फ्रेंड्स, रोजाना की तरह हम फिर से आप सभी लोगों के लिए airlines और ट्रैवल से जुड़ी हुई कुछ बेहद ज़रूरी और काम की खबरों को लेकर आ चुके हैं। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज की इन बड़ी खबरों को और पहली बड़ी अपडेट जान लेते हैं। तो फ्रेंड्स, पहली बड़ी जो अपडेट सामने आ रही है वो सिंगापुर से जुड़ी हुई है। आपको बता दें कि सिंगापुर की गवर्नमेंट जो है अब अपने इंटरनेशनल बॉर्डर को धीरे धीरे खोलने की तैयारियां शुरू कर चुकी है और अब उन्नीस अक्टूबर से सिंगापुर की गवर्नमेंट जो है दुनिया के आठ देशों से अपनी अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों को चालू कर रही है। और इसके साथ साथ सिंगापुर की गवर्नमेंट ने यह भी बता दिया है कि यदि इन आठ देशों से लोग वैक्सीन लगा कर आते हैं और वो कोरोना वायरस का रिपोर्ट उनका नेगेटिव आता है तो उनको क्वारंटीन में भी नहीं रखा जाएगा। सो फ्रेंड्स, यदि आप भी सिंगापुर के लिए ट्रैवल करके जाना चाहते हैं तो इसके लिए हमने एक डिटेल वीडियो पहले ही अपने चैनल पर डाल दिया है। आप उस वीडियो को देख सकते हैं जिनमें हमने पूरी कंट्री का नाम बताए हैं और इसके अलावा ये भी बताया है कि ये फ़्लाइटें कब से ऑपरेट होने वाली है। सो फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं और अगली अपडेट जान लेते हैं जो कि आ रही है भारत और यूके के बीच में उड़ानों को लेकर। यहाँ पर जो अपडेट सामने आ रही है वो यूके की एम्बेसी जो कि भारत में है उसकी तरफ से आ रही है। यहाँ पर यूके की एम्बेसी का कहना है कि इस समय उनका पहला टारगेट है कि दोनों देशों के बीच में नॉर्मल बेसिस पर फ़्लाइटें चालू हो जाएं और ज़्यादा से ज़्यादा लोग ट्रैवल करना शुरू कर दें। इसको लेकर वो काम कर रहे हैं। इससे पहले उन्होंने भारत की वैक्सीन कोविशील्ड को रिकॉग्नाइज नहीं किया था और बाद में भारत के द्वारा ऑब्जेक्शन करने पर यूके की गवर्नमेंट ने कोविशील्ड वैक्सीन को अप्रूवल दिया है। इसके अलावा यहाँ पर यूके की गवर्नमेंट ने भारत सरकार के उस प्रपोजल को भी मान लिया है जिसमें भारत के पैसेंजर्स यदि वैक्सीन लगाकर यूके में जाते हैं तो उनको वहाँ पर जाने के बाद क्वारंटीन में नहीं रखा जाएगा। यूके की गवर्नमेंट की तरफ से ये जो नियम लागू किया गया है ये कल यानी कि ग्यारह अक्टूबर से लागू हो जाएगा और जो लोग भी भारत से यूके में ट्रैवल करके जाएंगे ग्यारह अक्टूबर के बाद उनको वहाँ पर जाने के बाद क्वारंटीन में नहीं रहना पड़ेगा। फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं और अगली अपडेट यहाँ पर हैदराबाद से आ रही है। आपको बता दें कि हैदराबाद में लगातार भारी बारिश के कारण वहाँ पर कई सारी फ़्लाइटें जो है कैंसिल की जा रही है। यहाँ पर जो लास्ट अपडेट सामने आ रही है उसके अनुसार हैदराबाद एयरपोर्ट पर भारी बारिश के कारण कई सारी फ़्लाइटें कैंसिल की गई है और इसके अलावा कई सारी उड़ानों को रीशेड्यूल भी कर दिया गया है। यदि आप भी आगे आने वाले समय में हैदराबाद एयरपोर्ट के लिए ट्रैवल करना चाहते हैं तो एक बार आप अपनी airlines कंपनी से अपनी फ़्लाइट की मौजूदा स्थिति के बारे में जानकारी अवश्य ही ले लें। फ्रेंड्स, अगली बड़ी अपडेट यहाँ पर यूएस के प्रेसिडेंट जो बाइडेन की तरफ से आ रही है। जो बाइडेन ने यहाँ पर ग्रीन कार्ड इशू को लेकर अपनी गवर्नमेंट से बातचीत करना शुरू कर दिया है कि आखिरकार जो भारतीय भी एच वन वीज़ा पर यूएस में आए हैं उन सभी लोगों को यहाँ पर उन सभी लोगों को ग्रीन कार्ड इशू होने में इतना ज़्यादा समय क्यों लग रहा है। आपको बता दें कि इससे पहले भारतीय कम्युनिटी जो कि यूएस में रह रही है वो इस मुद्दे को बार बार उठाती हुई आ रही है क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जो कि यू एस में ग्रीन कार्ड इशू होने का इंतज़ार कर रहे हैं, लेकिन यू एस की गवर्नमेंट की तरफ से इसको लेकर लगातार वहां से देरी होती हुई आ रही है। लेकिन अब उम्मीद है कि यू एस की गवर्नमेंट जो है इसके ऊपर अवश्य ही काम करेगी और यू एस के प्रेसिडेंट जो बाइडेन ने खुद इसके ऊपर बातचीत करना शुरू कर दिया है। अभी देखना रहता है कि एच वन वीज़ा वालों को ग्रीन कार्ड इशू होना कब से शुरू हो पाता है। फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं और अगली अपडेट यहाँ पर भारतीय पासपोर्ट की रैंकिंग को लेकर आ रही है। यहाँ पर जो मीडिया सूत्रों से जो जानकारी मिल रही है उसके अनुसार भारत की पासपोर्ट की रैंकिंग जो है वो अब नाइन्टियथ प्लेस तक जा पहुँची है। यानी कि फ्रेंड्स, पहले जो भारत की जो पासपोर्ट की रैंकिंग थी वो छियासवीं थी और अब ये रैंकिंग गिरकर नब्बेवीं हो गई है। आपको बता दें कि यहाँ पर जापान और सिंगापुर जैसे दो देश हैं जिनकी रैंकिंग जो है नंबर वन पर है। और आपको बता दें कि इन दो देशों के लोग जो है वीज़ा फ्री ट्रैवल दुनिया के एक सौ बानवे देशों में ट्रैवल करके जा सकते हैं। इसके अलावा बात करें यहाँ पर भारत की, जिनके पास भी भारत का पासपोर्ट है वो केवल दुनिया के अट्ठावन देशों में वीज़ा फ्री ट्रैवल कर सकते हैं। यहाँ पर जो पासपोर्ट की जो रैंकिंग तय की जाती है उसमें वीज़ा फ्री ट्रैवल जो है एक मेजर फैक्टर माना जाता है। फ्रेंड्स, एक और बड़ी अपडेट यहाँ पर स्पाइसजेट से आ रही है। आपको बता दें कि भारत की budget carrier airlines company SpiceJet चालीस और नए एयरक्राफ्ट को अपने फ्लीट साइज में जोड़ने की तैयारियां शुरू कर रही है। जी दोस्तों, यहाँ पर जो मीडिया सूत्रों से जो जानकारी मिल रही है उसके अनुसार स्पाइसजेट मौजूदा हालात को देखते हुए अब और भी एयरक्राफ्ट अपने फ्लीट साइज में जोड़ रहा है। इस समय भारत में पैसेंजर्स की डिमांड काफ़ी ज़्यादा बढ़ रही है और लोग जो है ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में एयरलाइन से ट्रैवल करना शुरू कर रहे हैं, जिसको देखते हुए यहाँ पर स्पाइसजेट इस मौके का फ़ायदा उठाना चाहती है और अपनी फ्लीट साइज़ को एक्सपेंड करने की तैयारियाँ शुरू कर रही है। फ्रेंड्स, एक और बड़ी अपडेट यहाँ पर दुनिया के ऐसे सभी देशों को लेकर आ रही है जहाँ से भारत सरकार ने एयर बबल्स के तहत फ़्लाइटों को चालू किया हुआ है। अब यहाँ पर एयर बबल्स को लेकर कई सारे पैसेंजर्स को प्रॉब्लम होनी शुरू हो गई है, क्योंकि एयर बबल्स एग्रीमेंट में केवल कुछ लिमिटेड फ़्लाइटों को ही ऑपरेट करने की परमिशन मिली हुई है और इससे दूसरी airlines कंपनियां इन रूट्स पर अपनी फ़्लाइटों को ऑपरेट नहीं कर पा रही है, जिस कारण से कई सारे पैसेंजर्स की डिमांड आ रही है कि इस एयर बबल्स एग्रीमेंट को बंद किया जाना चाहिए, जिससे कि इस सेक्टर पर दूसरी airlines कंपनियां भी अपनी फ़्लाइटों को ऑपरेट करना शुरू कर दें। आपको बता दें कि ठीक इसी तरीके की डिमांड यहाँ पर ओमान से भी आ रही है। इसके साथ साथ यहाँ पर दुबई जाने वाले पैसेंजर्स की तरफ से भी ठीक इसी तरीके की डिमांड सामने आ रही है कि दुबई और भारत के बीच में जो लिमिटेड तौर पर फ़्लाइटों को ओपन रखा गया है उसको हटा दिया जाए और अनलिमिटेड तौर पर फ़्लाइटों को ऑपरेट करने की परमिशन दी जानी चाहिए।
फ्रेंड्स, अगली बड़ी जो अपडेट सामने आ रही है उसके अनुसार उत्तर प्रदेश में एक और अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट की शुरुआत हो रही है। जी हाँ दोस्तों, हम यहाँ पर बात कर रहे हैं कुशीनगर एयरपोर्ट के बारे में। आपको बता दें कि कुशीनगर एयरपोर्ट जो है वो अब बनकर तैयार हो चुका है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा इस एयरपोर्ट का उद्घाटन बीस अक्टूबर को होना है। आपको बता दें कि इस एयरपोर्ट के शुरुआत होने के बाद यदि किसी को कुशीनगर एयरपोर्ट के लिए ट्रैवल करना है तो वो सीधे किसी भी देश से ट्रैवल करके कुशीनगर एयरपोर्ट के लिए आ पाएगा और इस एयरपोर्ट से बिहार और उत्तर प्रदेश के लोगों को काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। इस एयरपोर्ट के माध्यम से वो सीधे गल्फ़ देशों में जा सकते हैं। इसके अलावा दुनिया के किसी भी देश में आसानी से ट्रैवल कर सकते हैं। कुशीनगर एयरपोर्ट से पहली जो फ़्लाइट है वो श्रीलंका से ऑपरेट हो रही है। श्रीलंका के प्रेसिडेंट जो है वो इस एयरपोर्ट पर विजिट करने वाले हैं। इसके साथ साथ फ्रेंड्स, महाराष्ट्र में भी एक और एयरपोर्ट की शुरुआत हो रही है। ये एयरपोर्ट जो है ये डोमेस्टिक एयरपोर्ट है और इसका नाम जो है सिंधुदुर्ग एयरपोर्ट है। जी हाँ दोस्तों, सिंधुदुर्ग एयरपोर्ट यदि आपने नहीं सुना है, आपको बता दें कि इस एयरपोर्ट की भी शुरुआत अभी हो रही है और इस एयरपोर्ट से जो पहली फ़्लाइट है वो एयर इंडिया की airlines कंपनी अलायंस एयर के द्वारा शुरू की जा रही है। यहाँ पर डी जी सी ए की तरफ से इस एयरपोर्ट को अप्रूवल मिल चुका है और बीते कल ही अलायंस एयर के द्वारा इस एयरपोर्ट पर अपनी पहली फ़्लाइट को ऑपरेट किया गया है। सो फ्रेंड्स, ये थी आज की airlines और ट्रैवल से जुड़ी हुई कुछ बेहद ज़रूरी और काम की अपडेट। यदि आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको ऐसी लेटेस्ट अपडेट समय पर मिलती रहे।